नमस्कार, आइए बात करता हूँ सबसे पहले कनिष्ठा उंगली की। कनिष्ठा उंगली इनके पास बहुत शानदार तरीके की है। ये कनिष्ठा उंगली सूर्य की उंगली के प्रथम कट तक पहुँची हुई है, यानी कि व्यापार की समझ के लिए, बुद्धि की गुणवत्ता के लिए और साथ ही साथ भाषा शैली के लिए हमेशा कनिष्ठा उंगली को देखा जाना जाता है, अच्छी अरदास के लिए भी। तो कारक तो बहुत सारे हैं, उनमें से जो कारक मोटे रूप में हैं वो आपको बताए हैं मैंने। तो यहाँ सूर्य की उंगली तक यहाँ लंबाई इसकी पहुँच गई है, उंगली की गहराई भी पूरी तरीके से गई हुई है, यानी कि ऐसा कुछ नहीं है कि इनको कोई आसानी से बहका सके। ये बहुत चतुर भी है और व्यापार की अच्छी समझ भी है। आइए बात करता हूँ सूर्य की उंगली के लिए। सूर्य की उंगली यहाँ यश के लिए, मान सम्मान के लिए, साथ ही साथ माता पिता से संबंधों के लिए जानी जाती है। यहाँ पर सूर्य की उंगली को यदि मैं देखता हूँ तो अपने आप में बहुत राज्य सरकार के लिए तो लाभ नहीं दे रही, लेकिन सेकंड पर पर जब ये कट का निशान हो जाता है तो ये इस बात की स्थितियों को बताता है कि आप जीवन के अंदर राज्य सरकार से कितना लाभ ले सकते हैं। तो जब ये व्यवहारिक पर कट के निशान से हो जाए तो आप राज्य सरकार के लाभ नहीं ले सकते, इस प्रकार को दिखलाने वाली ये उंगली यहाँ पर है। यहाँ मैं आपके राइट हैंड को भी देख लेता हूँ, थोड़ा सा कुछ आपके सवाल थे उसकी वजह से कि बहन भाइयों से कैसे संबंध है, वैसे कैसे है। तो यहाँ तो गैप आ रहा है, ये गैप यहाँ पर आ रहा है, सूर्य और शनि की उंगली के बीच का ये गैप जब आ जाए तो स्वयं के माता पिता की व्यक्ति जीवन के अंदर जो है अपनी सेवा नहीं कर पाता उनके बुढ़ापे में। औरत हो या आदमी हो, दोनों के लिए ये सब्जेक्ट होता है, ये बीच का गैप होता है, तो ऐसा हो जाता है कि बुढ़ापे में माता पिता की सेवा नहीं कर पाता है जो भी औरत है या आदमी है। साथ ही साथ छोटे बहन भाई यदि हों तो उनके साथ भी संबंध अच्छे नहीं होते। तो ये यहाँ तक का सवाल बोल दिया मैंने आपका। अब बात करता हूँ शनि की उंगली के बारे में। शनि की उंगली और यहाँ आपकी 35 साल की उम्र है, दोनों तरफ मैं देख करके चल रहा हूँ। यहाँ पर ये इशूज़ पक्के वाले, यानी कुल मिलाकर रोगों की अगर बात करता हूँ तो रोग आपको यहाँ निमंत्रण दे रहे हैं, यानी वर्तमान में भी है और आगे भी यदि ये रेखा अगर मैं देखता हूँ तो राइट हैंड में कुछ हल्की पड़ रही है, लेकिन रोग फिर भी आपको अभी वर्तमान में, वर्तमान के लिए बोल सकते हैं, आगे तक के नहीं बोला जा सकता क्योंकि रेखाएं बहुत सारी मिट सकती हैं। बृहस्पति पर्व को देखेगा, बृहस्पति पर्व यहाँ पर लेफ्ट हैंड के अंदर कुछ रेखाएं, कुछ मानसिक प्रताड़ना को दर्शाने वाली रेखाएं, और साथ ही साथ राइट हैंड को भी देख लेते हैं। राइट हैंड में क्या है बृहस्पति की स्थिति है।
यहाँ पर बृहस्पति की स्थिति राइट हैंड में जाकर के कुछ सामान्य रूप से ठीक है, यानी वर्तमान की स्थिति में आगे आगे जैसे इनकी एज बढ़ेगी, पति के साथ इनके गहनता से बहुत अच्छे संबंध होते चले जाएंगे। ये इस बात को दर्शाने वाला इनका बृहस्पति की उंगली है और साथ ही साथ संतान का सुख सहयोग भी इनको मिलेगा। आइए बात करता हूं बुध पर्व के बारे में। बुध का पर्व, यहाँ बुध की उंगली बताई, यहाँ बुध का पर्व बताया। बुध का पर्व वर्तमान में कुछ थोड़ा सा उठा हुआ है, कुछ यहाँ कह सकता हूँ कि बहुत मजबूत स्थिति से अभी धन के आगमन इनके पास में नहीं है, सरलता के रूप में है, जिनसे अभी अपने जीवन की आवश्यकताएं पूरी कर पा रही हैं। तो अभी बहुत अच्छा नहीं दिख रहा, लेकिन आगे के जीवन में कैसा होगा मैं आगे रेखाओं को देखकर आपको बताने वाला हूँ। यहाँ देखिएगा सूर्य पर्व, सूर्य का पर्व और बहुत सारी रेखाएं एक दूसरे को काट करके, यानी कि कहीं से भी कोई रेखा सीधी नहीं गई, उसको कहीं ना कहीं कोई रेखा काटती रही। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन के अंदर ऐसा अपने आप में एक दो चीज़ की ट्राई कर लेता है, पहले उसमें असफलता मिलती है, फिर भाग दौड़ करके धीरे धीरे अपने आप को सेटल कर लेता है। तो यानी ऐसा नहीं है कि इनके हाथ के अंदर कुछ आसान है, ये कुछ भागदौड़ करेंगी और उसके बाद करने की इनमें क्षमता भी है और फिर अपने आप को इस समय सिद्ध करने के लिए बहुत मेहनत कर रही हैं, इसमें कोई भी शक नहीं है। इस प्रकार से सूर्य पर्व को जाना जाता है। राजनीतिक दक्षता के रूप तरफ ना प्रयास करें, राजनीतिक सफलता नहीं मिलेगी। Buddhi rekha भी बहुत ही स्पष्ट रूपता से यहाँ पर है, यानी कि बुद्धि का एक सिंबल ये माना जाता है अच्छी शिक्षा के लिए। शिक्षा ना भी हो तो शिक्षित आदमी से भी ज़्यादा योग्यता इनके पास में मौजूद है। बहुत सुंदर Bhagya rekha की बात कर लेता हूँ राइट हैंड में, और यहाँ पर इनकी Bhagya rekha बहुत सुंदर स्वरूप से भाग्य पर्वत जो है इनका शनि पर्वत बहुत ही मजबूती स्वरूप से यहाँ पर एक तरीके से आप यहाँ सपोर्ट रेखा दे रहा है। यानी कुल मिलाकर ये वो रेखाएं हैं जो कहती हैं कि आपका भाग्य आपके साथ है, थोड़ा सा प्रयास करिए और आपको भाग्य साथ देगा, आप जीवन में सफलता, यानी Bhagya rekha हाथ के अंदर है। रोगों की कोई बड़ी बहुत बड़े इश्यूज तो नहीं दिखते। आइए बात करता हूं यहाँ पर मैं एक और पर्व के बारे में, बृहस्पति का पर्व। और बृहस्पति के पर्व पर यदि आप देखें तो कुछ चतुर्भुज तक भी बनने की स्थिति दिखाई देती है। ये वो स्थितियां हैं जो यहाँ पर थोड़ा सा एक तरह से कहीं ना कहीं पीड़ित करती हैं। हाथ को कहीं से भी स्पष्ट रूप से रेखाएं नहीं दिख रही, यानी कुल मिलाकर के इनके जीवन में जो भी चीज़ इनको मिलेंगी वो स्टेप बाय स्टेप कुछ देरी के साथ मिलेंगी, लेकिन मिलेंगी अवश्य। जैसे अच्छी गाड़ी चाहें तो बहुत मेहनत से, बहुत देरी से, इच्छाओं से मिलती है। पति के साथ सेटिंग होने में देरी होती है, संतान में लड़का हो तो देरी होती है। तो कुल मिलाकर सब चीज़ों में थोड़ा देरी से फल मिलते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक सर्जरी चिन्ह इसको मैं बोलता हूँ वो बना हुआ है, तो वो थोड़ा सा देरी लगाता है किसी भी चीज़ को बनने के अंदर।
आइए बात करता हूँ हृदय रेखा की। हृदय रेखा थोड़ा सा हल्का सा दीप बनाती है शुरू में, फिर कुछ आपस में कट जाती है। इस तरह की रेखाएं पति के साथ थोड़ा सा हल्का सा, बहुत खराब वाली बात नहीं है, संबंधों के अंदर ये तनाव देती हैं। यहाँ कुल मिलाकर यहाँ पर थोड़े से इश्यूज सेहत के भी बने हुए हैं, क्या तो वो चीज़ भी यहाँ पर दिखाई देती है। आइए बात करता हूँ मंगल रेखा की। मंगल रेखा कर्म रेखा, और कर्म रेखा से जब रेखाएं निकलें तो व्यक्ति कर्म करने वाला होता है। और कर्म करने में जरूरी है कि कर्म रेखाएं अगर हाथ के अंदर नहीं है, आप यदि मेहनत करने की क्षमता नहीं रखते हैं तो आपके जीवन में सफलता कैसे आपको मिलेगी। तो कर्म रेखाएं बहुत हैं, हालांकि बहुत से लोग इनको कहते हैं वे राहु रेखा के रूप में। मैं समझता हूँ कि जब ये डाउन होकर के काटती है तो ज़्यादा इसका प्रभाव होता है, लेकिन जब ये और रेखाओं को काटती हुई जाती है तो ये संघर्ष कराती है आयु के उन उन फैक्टरों में। तो अभी आपके आयु के फैक्टरों में बहुत संघर्ष दिखला रही हैं ये रेखाएं। तो कुल मिलाकर कर्म रेखाएं आपके पास हैं। Buddhi rekha को देखिएगा, Buddhi rekha थोड़ा सा अलग हट करके चले, यानी कुल मिलाकर आप जिद्दी भी हो सकती है, थोड़ा सा क्रोध भी कर सकती है, लेकिन कुल मिलाकर चंद्र पर्वत से जाके संपर्क, यानी दूर की सोच रखना और जिद से अपने आप को सिद्ध करना, और बुद्धि इनके पास बेहतरीन तरीके की है। ये कनिष्ठा उंगली ने बताया और साथ ही साथ और पर्वों ने भी। तो कुल मिलाकर Buddhi rekha है, इसलिए कि थोड़ा सा जिद्दी है। <coughs> आइए बात करता हूं मैं यहाँ पर चंद्र पर्वत के बारे में। चंद्र पर्वत और चंद्र पर्वत से अगर ये देखें तो ये रेखाएं कुछ चिंता की रेखाएं होती हैं। साथ ही साथ ऐसा कह सकता हूं क्योंकि थोड़ा सा यहाँ जब ये पीड़ित हो जाए चंद्र पर्वत तो कई बार ऐसा जाना जाता है कि भाई माता से अच्छा संबंध नहीं मिला, अच्छा सहयोग नहीं मिला, कुछ मानसिक रूप से पीड़ा भी रहती है आपको भी। इस प्रकार की रेखाएं हैं, तो यहाँ पर ये रेखाएं भी अच्छी रेखाओं के रूप में जानी जाती हैं। आइए बात करते हैं इसके बाद में हम सीधी Bhagya rekha की। चंद्र पर्वत से Bhagya rekha निकले, इसके दो तीन फल बताए जाते हैं। एक फल तो इसका यह बताया जाता है माता से प्रॉपर्टी मिलना। कई बार ऐसे लोगों को माता का व्यापार मिलता है, कई बार ऐसे ऐसे लोगों को कि गुनगुनाने का, गाने का बहुत शौक होता है, तो चंद्र पर्वत का इन्वॉल्वमेंट इतना करता है तो साथ ही साथ आपका भाग्य जब तक आप दूर के लोगों में अपना माल सप्लाई नहीं करेंगे, दूर स्थान के लोगों से नहीं जुड़ेंगे, जब तक आपके व्यापार में आपको सफलता नहीं मिलेगी। तो ये वो रेखाएं, एक सवाल का जवाब मैं जरूर यहाँ इनको देना चाहूँगा। आपने पूछा है ये एक बिजनेस महिला है, इनके आने वाला जीवन कैसा रहेगा, और वो तो आप तो इन्वॉल्व होंगे होंगे निश्चित रूप से, लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि इनका जो असली उदय है जीवन का, ये देखिए यहाँ से आप इनकी इस रेखा को देखिएगा, ये रेखा जो इनकी असली है, इससे इनका असली उदय है, यानी लगभग लगभग एक साल के बाद ये और गति आने वाली है, और ये बहुत अच्छी और जिम्मेदारी पूर्वक ये अपनी जिम्मेदारियों को निभाते हुए आगे बढ़ने वाली हैं, इसमें कोई भी शक नहीं है। तो ये बहुत शानदार तरीके से अपने Bhagya rekha इनकी साथ देगी। तो संघर्ष करने की क्षमता भी इनमें है और उसके बाद धीरे धीरे ये प्रकृति की तरफ चलेंगी। <clears throat> आइए बात कर लेता हूँ मैं इसके बाद इनकी यहाँ पर शुक्र पर्व के बारे में। शुक्र पर्व, इनकी व्यापारिक रेखा भी यही रेखा है। व्यापारिक रेखा जरूरी नहीं है शुक्र पर्व से निकले, ये Bhagya rekha चंद्र पर्वत से निकलती है तब भी व्यापारिक रेखा ही कहलाती है। थोड़ा सा बीच में टूटी है तो सब उठ उठ करके अपने आप को संभाल लेंगी और इस तरह सपोर्टिंग रेखा भी है। तो ये यहाँ पर आइए बात करता हूँ शुक्र पर्व के बारे में। शुक्र पर्व इनका पीड़ित है। शुक्र पर्व पीड़ित होना किस किस बात का कारक है। थोड़ा चंद्र पर्वत की, की इनका निकला, थोड़ा शुक्र पर्वत पीड़ित निकला। ये होता है अपने आप में महिलाओं से संबंधी रोग या अपने आप में जो आपने थायराइड के रोग होते हैं उनका कहीं ना कहीं चंद्र शुक्र का इन्वॉल्वमेंट होता है। थायराइड के लिए कुछ शुक्र पर्व यहाँ भी थोड़ा सा जो है अपने आप में पीड़ित है, तो उसकी वजह से इनको थायराइड का रोग तो अभी भी है और यदि इस तरह की पीड़ित के शुक्र पर्व बना रहा तो आगे भी इनको परेशान करेगा। तो कुल मिलाकर के इनके जी, जीवन के अंतर्गत यदि आप देखें तो शुक्र पर थोड़ा पीड़ित निकला। ये अपने संसाधनों से अपने आप में संतुष्ट भी नहीं रहते हैं। ऐसे लोग जो संसाधन है उससे संतुष्ट नहीं, इसके लिए संघर्ष भी करते हैं और संघर्ष की रेखाएं भी इनके पास हैं। आइए बात करता हूँ इसके बाद में आपकी Aayu rekha के बारे में। Aayu rekha और यहाँ पर ये Aayu rekha कुल मिलाकर इनके पास में और इस तरीके से जाकर ये यहाँ ये यहाँ जाकर इस तरह जुड़ जाएंगी, यानी कुल मिलाकर के इनके पास Aayu rekha अच्छी है। अभी मैं कह सकता हूँ बहत्तर तिहत्तर वर्ष, आगे भी ये रेखाएं बढ़ती रहती हैं। तो ये सब मैंने आपको बताया। ये थोड़ा सा परिवार से सहयोग की रेखाएं भी यहाँ पर इनके पास में है, तो इस तरह का पैतृक संपत्ति मिलने का भी कुछ योग दिखाई देता है। तो ये सब इशूज इनके पास हैं। आइए बात करता हूँ इसके बाद में आपके दूसरे सवाल की। Aayu rekha भी बताई आपकी मैंने। आपने हेल्थ इशूज़ पूछा है थायराइड का, अभी है, आगे भी मुझे अगर वो शुक्र पर उसी प्रकार पीड़ित रहता है तो परेशान करेगा। कुछ उपाय बता दूंगा, कर लेंगी तो बिल्कुल निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। <clears throat> जहाँ तक अगर आपको कहीं भी थोड़ा सा डाउट है कि भाई मेरी मदर को कैंसर था, तो मैं निश्चित रूप से बता सकता हूँ कि आपको मदर से संबंधित कोई भी रोग प्रॉब्लम आपके जीवन में नहीं आने वाली है। तो ये थायराइड का ही थोड़ा आपको ध्यान रखना है, बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। थोड़ा सा लेफ्ट हैंड को भी मैं देख लेता हूँ, आपने जब इतना पूछा है तो मेरा फर्ज बनता है। लेफ्ट लेफ्ट हैंड को भी देखता हूँ तो ये मानसिक पीड़ा वाली बात है या माता को पीड़ा वाली बात दिखाई देती है, क्योंकि ये चंद्र पर्वत से देखा जाता है। तो यहाँ भी थोड़ा सा इशूज़ आपके जीवन के अंदर संघर्ष रहा, आपने पीछे काफ़ी अपने आप में दुख झेले, इस बात को दिखलाती है रेखाएं। तो चलिए, तो ये हुआ।
आपने कहा मनी वाइज कैसा है, बिल्कुल मैंने आपकी Bhagya rekha उधर भी बता दी और लेफ्ट हैंड में भी आगे 35 के बाद अच्छा रोल शुरू हो रहा है, तो 36वें वर्ष से अच्छा रोग शुरू होगा, चिंता मत करिएगा। फैमिली रिलेशन में आपने पूछा हस्बैंड के साथ में, थोड़ा सा राइट हैंड में चलता हूँ तो हल्का सा वहाँ पर एक एक्स का चिन्ह दिखाई देता है, वो कहते हैं थोड़ा सा 36 का आंकड़ा, बाकी तलाक की कोई बात नहीं। हल्का सा दिखाई देता है यहाँ पर एक एक्स का चिन्ह, तो थोड़ा कहते हैं छत्तीस का आंकड़ा। मगर तीन एक तरफ को मुँह कर लिए, छः दूसरी तरफ मुँह कर ले, मियाँ बीवी थोड़ा सा रूस हैं और एक दूसरे की तरफ मुँह ना करके सो जाए, तो वो छत्तीस का आंकड़े जैसी बात है, तलाक जैसी कोई बात नहीं। मदर इन लॉ की जहाँ तक सवाल है, इनका जहाँ तक सवाल है, देखिए जिसके भाग्य में जो है मदर का सुख नहीं होता तो मदर लॉ का, मदर इन लॉ का भी नहीं होता। कुल मिलाकर अपने आप में थोड़ा सा, क्योंकि इनकी Buddhi rekha दूर से चली है, तो बस ये अपने मन में थोड़ा गौरव जरूर रखती हैं, इनके मन से बहुत साफ हैं, तो सामान्य इनके मदर इन लॉ से भी संबंध है और संतान का सुख सहयोग भी इनको मिलेगा। तो आशा करता हूँ कि सभी सवालों का जवाब दे दिया होगा मैंने। अब मैं आपको उपाय बताता हूँ। देखिए, इन्होंने कोई भी रिंग पहन रखी है वो गलत पहन रखी है, इनको पहननी चाहिए केवल केवल सिर्फ और सिर्फ फायर ओपल। अगर इन्होंने रिंग पहन रखी है सोने की तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन रत्न बनता है इनको, आ, मुझे थायराइड से बचाना है तो इसलिए उनको फायर ओपल पहनना होगा। इनको मिल जाए तो ठीक है, नहीं मिले तो आप मुझसे संपर्क कीजिए, मैं आपको आपके स्थान तक पहुंचा सकता हूं। तो ये थायराइड के लिए इनको फायर ओपल, संतान के सुख सहयोग के लिए, व्यापार के लिए, साथ ही साथ अपने रोगों के लिए देवी कवच पढ़ना पड़ेगा इन्हें। दुर्गा सप्तशती के देवी कवच का लिंक दे रहा हूँ, उसे पढ़िए और हनुमान जी की पूजा कीजिए। आप जीवन में सुखी रहें, यही मेरी शुभकामनाएं। नमस्कार।